Hello and welcome to fun learning. आज हम इस वीडियो में रेसेस के start के बारे में पढ़ेंगे, कितनी तरह के start होते हैं और शॉर्ट डिस्टेंस, लॉन्ग और मिडल डिस्टेंस रेसों में किस तरह से start लिया जाता है। इसके अलावा हम Finishing किस तरह से होती है वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। अगर कोई भी डाउट होता है आपको तो आप मुझसे सोशल मीडिया पर इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको मेरी सारी वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, जो स्प्रिंट या short distance races होती हैं, इन रेसों को Sprint race भी बोला जाता है। ये अपनी मैक्सिमम स्ट्रेंथ और स्पीड के साथ, पूरी स्पीड के साथ दौड़ी जाती हैं। और इसके अंदर देखिए कम दूरी की दौड़ें जैसे 100 मीटर, 200, 400 मीटर की दौड़ें आती हैं। जब हम स्प्रिंट रेसों की बात कर रहे हैं तो इसमें आपने एक नाम ज़रूर ही सुना होगा, उसेन बोल्ट का। कि इनको फास्टेस्ट मैन भी बोला जाता है और इनके नाम कई रिकॉर्ड है, जैसे वर्ल्ड रिकॉर्ड हो गया और ओलंपिक रिकॉर्ड है और world championship record. World record के अंदर 100 मीटर में देखिए इनका रिकॉर्ड है 9.58 सेकंड में ये दौड़ पूरी की थी 2009 में। और 200 मीटर में भी इनका रिकॉर्ड है 19.19 और 2009 में। अभी तक इनका रिकॉर्ड किसी ने नहीं तोड़ा। और ओलंपिक्स के अंदर भी इन्हीं का रिकॉर्ड है 9.63 सेकंड का 2012 में इन्होंने बनाया और 200 मीटर में 19.30 सेकंड का। और वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर भी इनका रिकॉर्ड 9.58 एंड 200 मीटर में 19.19 सेकंड का। ये इनके रिकॉर्ड है वर्ल्ड रिकॉर्ड, ओलंपिक और world championship record Usain Bolt के। उसेन बोल्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में कई बार, इसलिए ये थोड़ा सा मैंने यहाँ पे बता दिया। बाकी हम ज़्यादा यहाँ पर इसकी बात नहीं कर रहे हैं। अब हम पढ़ेंगे टाइप ऑफ start. Start कितने तरह के होते हैं। इसमें देखिए एक होता है इसमें sitting start या crouch start भी इसको बोलते हैं, और दूसरा है इसमें Standing Start होता है और तीसरा Flying Start. Sitting start होता है स्प्रिंट रेसों के लिए और जो Standing Start होता है मिडल या long distance races के लिए, और Flying Start relay races में होता है। अब sitting start के अंदर तीन तरह से ही start होता है। अब बुलेट एंड Bunch start, और दूसरा Medium Start और तीसरा इसमें elongated Start. और ये इस तरह के start हमने पहले ही बोला स्प्रिंट रेसों में होते हैं, जैसे कि 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर और 100 मीटर हर्डल, 110 metre hurdle, 4 into hundred metre relay and 4 into four hundred metre relay. अब हम इनको देखते हैं किस तरह से ये start लिए जाते हैं। तो सबसे पहले जो Bunch और Bullet Start होता है, इसमें देखिए ये आप इमेज में देख सकते हैं किस तरह से ये start लिए जाते हैं। इसमें जो Blocks होते हैं, Blocks के बीच का डिस्टेंस 8 से 10 इंच का होना चाहिए। जैसा आप यहाँ देख सकते हैं इमेज में स्टार्टिंग पॉइंट पे Blocks लगे रहते हैं पर जहाँ पे पाँव प्लेस होते हैं। तो ये दो ब्लॉक के बीच का डिस्टेंस होना चाहिए 8 से 10 इंच का जो Bullet Start होता है उसमें। जो Medium Start होता है उसमें जो Blocks के बीच का डिस्टेंस होना चाहिए वो होना चाहिए 12 से 18 इंच का। उस तरह से elongated Start में 20 से 28 इंच का होना चाहिए।
सिंपली अगर हम देखें जो छोटी हाइट के होते हैं उनके लिए होता है Bunch Start, जो मीडियम हाइट के उनके लिए Medium Start और Elongated Start लंबी हाइट के एथलीट होते हैं वो ज़्यादातर इस तरह का स्टार्ट लेते हैं। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं इसकी टेक्निक, स्टार्टिंग टेक्निक्स क्या होती हैं। सबसे पहले तो हमने अभी देखा कि Blocks लगाए जाते हैं स्टार्टिंग लाइन पे, तो उन स्टार्ट को कैसे फिक्स किया जाए, तो ये स्टार्टिंग लाइन से पीछे लगाए होने चाहिए और इनका जो डिस्टेंस होना चाहिए स्टार्टिंग लाइन और स्टार्टिंग Blocks के बीच में वो होना चाहिए 11 से 12 इंचेस का, लेकिन ये डिपेंड करता है एथलीट की हाइट के ऊपर भी। Blocks तो लग गए, लेकिन अब इसमें एंट्री कैसे ली जाए, उसके लिए देखिए जो स्टार्टर रेफरी होते हैं वो कमांड देते हैं। पहली कमांड होती है On your mark. तो जैसे ही स्टार्टर रेफरी कमांड देगा On your mark, तो एथलीट नॉर्मली वॉक करते हुए आएंगे और Blocks पे वो अपने पाँव प्लेस कर देंगे और जो अपने हाथ है वो इस तरह से स्टार्टिंग लाइन से थोड़ा पीछे यहाँ पर इस तरह से प्लेस कर देंगे। और ये आपका साइड व्यू आप देख सकते हैं, ये फ्रंट व्यू इस तरह से जो पहली जो कमांड होगी यहाँ पर इस तरह से खिलाड़ी फिर अपने हाथ और पाँव को प्लेस करके रिलैक्स होके रहेंगे। जो दूसरी कमांड रहेगी वो होगी सेट। जैसे ही सेट बोला जाएगा जो स्प्रिंटर क्या करेंगे, देखिए ये इस तरह से पहले बैठे हुए थे आराम से, तो एकदम से वो अलर्ट हो जाएंगे और अपनी हिप से वो इस तरह ऊपर की तरफ को उठ जाएंगे और उनका जो शोल्डर है वो आगे की तरफ को स्टार्टिंग लाइन की तरफ को मूव कर जाएगा। इस तरह से आप इस इमेज में देख सकते हैं। और इनका बॉडी वेट फ्रंट फुट और हाथों पे शिफ्ट हो जाएगा और हेड जो है वो नेचुरल पोजीशन में रहेगा अपनी। और इस तरह से एकदम से वो अलर्ट होके रहेंगे। और जैसे ही फिर गो बोला जाएगा, अगली जो कमांड है या तो गो बोला जाएगा या फिर गन फायर होगी। जैसे ही गन फायर हो जाती है तो खिलाड़ी आगे की तरफ को फिर एकदम से दौड़ना शुरू कर देंगे। ये था स्प्रिंट रेसों में इस तरह से जो sitting start है लिया जाता है। अब Standing Start लिया जाता है मिडल और long distance races के अंदर। जैसा नाम से पता लग रहा है कि स्टैंडिंग पोजीशन में खड़ के वो स्टार्ट लेंगे कुछ इस तरह से। में आप देख सकते हैं खिलाड़ियों की बॉडी जो है वो इस तरह से स्ट्रेट बैंड रहेगी, हिप से बैंड रहेगी लेकिन स्ट्रेट बैंड रहेगी और इनके हाथ इस तरह से रहेंगे। जो भागने की पोजीशन में ये खिलाड़ी इस तरह से खड़े रहेंगे और फिर गन फायर होगी और ये दौड़ना शुरू कर देंगे। और इस तरह का स्टार्ट देखिए मिडल डिस्टेंस रेसों में 800 मीटर 1500 मीटर में होता है, इसमें स्पीड और इंडोरेंस की आवश्यकता होती है। जो लॉन्ग डिस्टेंस रेसों के अंदर 3000 मीटर, 5000, 10000, क्रॉस कंट्री मैराथन जिसका डिस्टेंस होता है 42.195 किलोमीटर, सारी लॉन्ग डिस्टेंस रेसों के अंदर भी इस तरह का Standing Start लिया जाता है। फिर है Finishing कैसे होगी, टाइप ऑफ Finishing.
इसमें देखिए तीन तरह से Finishing होती है। एक इसमें Lunge Forward होता है। इसमें क्या होता है, एथलीट जो है वो अपनी चेस्ट से टेप को टच करने की कोशिश करता है। इस तरह से उसके हाथ पीछे की तरफ को बेंड होंगे और अपनी चेस्ट या टॉर्सो से वो टेप को टच करने की कोशिश करता है। इसको बोलते हैं Lunge Forward. है Shoulder Shrug. Shoulder Shrug में क्या है, एक खिलाड़ी अपना जो शोल्डर है वो आगे की तरफ को मूव करेगा, टेप को टच करने की कोशिश करेगा। है Run Through. Run Through में क्या होता है, खिलाड़ी अपनी फुल स्पीड में दौड़ते हुए आता है और Finishing लाइन के ऊपर से सीधा ही आगे की तरफ को निकल जाता है बिना Finishing लाइन को कंसिडर किए। तो ये थे तीन तरह की finishing, Lunge Forward, Shoulder Shrug और Run Through. इस तरह से हमने शॉर्ट, मिडल और लॉन्ग डिस्टेंस रेसों में स्टार्टिंग किस तरह से होती है और Finishing देख ली हमने किस तरह से होती है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, आपके लिए हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट पहुंचती रहे।